ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube चैनल JIWAN JINE KI KLA में। सबसे पहले तो फरवरी महीने में जिनका भी जन्मदिन है या फिर कोई शुभ तिथि है, मैरिज एनिवर्सरी वगैरह कुछ भी आपकी, तो उसके लिए हार्दिक शुभकामनाएं आप सभी को। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में वृषभ राशि यानी कि वृष राशि के जातकों के बारे में जानते हैं कि फरवरी का महीना कैसा रहने वाला है, साथ ही साथ क्या उपाय करेंगे तो आपका ये महीना और अच्छा गुजरेगा, सफलता मिलेगी, ये भी जानेंगे। फरवरी 2020 आपके कैरियर के दृष्टिकोण से देखें तो आपके लिए मिले जुले अनुभव लेकर के आएगा। महीने का पहला भाग थोड़ा सा सतर्क रहने की ओर इशारा कर रहा है, तो पहले भाग में थोड़ा सा सतर्क रहें, यानी कि 15 तारीख से पहले आपको थोड़ी सावधानी रखनी है। जो डिसीजन लेने हैं वो सोच समझ करके लेने हैं। वहीं पर 13 फरवरी से सूर्य देव के राशि परिवर्तन के बाद आपको पदोन्नति के साथ साथ अधिकार में वृद्धि भी मिल सकती है, यानी कि आपका वर्चस्व बढ़ेगा, ऑफिस में आपका पद कद बढ़ सकता है। तो 13 फरवरी वहीं 15 फरवरी से आपका समय बेहतर गुजरने लगेगा। उस समय आप कॉन्फिडेंट होकर के सही से कार्य करें, आपको सफलता मिलेगी। 8 फरवरी को मंगल के गोचर के बाद व्यापार के सिलसिले में आपको सोच समझ करके चलना होगा। विद्यार्थियों को बुध की दशम भाव में उपस्थिति अच्छा लाभ देगी। वहीं पर विद्यार्थियों को महीने का बाद वाला भाग यानी कि 15 तारीख के बाद वाला भाग सफलता देने वाला रहेगा। वहीं पर पहले वाला भाग जो है, 15 तारीख तक का भाग जो है वो थोड़ा सा आपके लिए कमजोर रह सकता है। फरवरी का महीना आपके पारिवारिक जीवन की बात करें तो इसके लिए अनुकूल रहेगा, लेकिन पिताजी को स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां हो सकती हैं। ये महीना आपके प्रेम जीवन के लिए भी बहुत खास रहेगा। 8 फरवरी तक मंगल का प्रभाव आपके दाम्पत्य जीवन में तनाव बढ़ाने का कार्य कर सकता है। 3 फरवरी को शुक्र का गोचर आपको आर्थिक रूप से मजबूत बनाने में काफी कारगर साबित होगा। वहीं पर 29 फरवरी को शुक्र का गोचर आपके खर्चों में वृद्धि करने वाला साबित होगा। इस महीने स्वास्थ्य मुख्य रूप से तो अच्छा ही रहेगा, बस आपको 8 फरवरी को मंगल के गोचर के दौरान कुछ स्वास्थ्य से लेकर के कष्ट हो सकता है, तो थोड़ा सा स्वास्थ्य का आपको ख्याल रखना है, आपका समय बेहतर गुजरेगा। अब बात कर लेते हैं कि क्या उपाय करें जिससे कि आपका फरवरी का महीना बेहतर गुजरे। तो इसके लिए प्रतिदिन माँ लक्ष्मी और भगवान श्री हरि विष्णु की उपासना करें और श्री सूक्त तथा विष्णु सहस्त्रनाम स्त्रोत पाठ का आप श्रवण करें या फिर पाठ करें तो आपका समय बेहतर गुजरेगा, आपकी जितनी भी मुश्किलें हैं वो छट जाएंगी और आपको सफलता मिलेगी। तो इस प्रकार से वृष राशि के जातक अपने महीने को सफल बना सकते हैं। ये आज की वीडियो रही। ऐसी ही वीडियो हम इस चैनल के माध्यम से लेकर के आते रहते हैं। इस चैनल के माध्यम से Dainik Rashifal भी आपके लिए लेकर के आते रहते हैं, तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि नई वीडियो जैसे ही हम लाएं नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। फिलहाल आज की इस वीडियो से विदा लेते हैं, जुड़ेंगे नई वीडियो में, तब तक आप सभी खुश रहें, आनंदित रहें, प्रेम से बोलें हर हर महादेव।